अगर आप गूगल पर टाइप करके देखेंगे कि what is the number one killer disease in the world, तो आपको पता लगेगा हार्ट डिसीज। लेकिन क्या वाकई हार्ट डिसीज दुनिया का नंबर वन किलर है या उसके पीछे कोई और है जो नंबर वन किलर है? आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिस्कशन करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं lokendra tomar और आप देख रहे हैं चैनल Diabexy, जहां हम डायबिटीज मैनेजमेंट से रिलेटेड साइंटिफिक इंफॉर्मेशन बड़ी सिंपल लैंग्वेज में शेयर करते हैं।
Diabexy डायबिटीज मैनेजमेंट के लिए फूड प्रोडक्ट्स बनाते हैं। Diabexy के प्रोडक्ट्स आपको आसानी से ऑनलाइन अमेज़न, फ्लिपकार्ट समेत बहुत से वेबसाइट्स पर मिल जाते हैं। तो अब देर किस बात की, Diabexy आटा आज ही ऑर्डर करें, फायदा जरूर होगा।
हर आदमी लंबी उम्र चाहता है और लंबी उम्र तभी मिलेगी जब हमारी बॉडी डिसीज फ्री होगी। और बॉडी को डिसीज फ्री रखने के लिए आपको दो चीजों की जरूरत पड़ेगी, नॉलेज और डिसिप्लिन। तो चलिए और ज्यादा नॉलेज लेते हैं ताकि हम अपनी बॉडी को डिसीज फ्री रख सकें। अब हम इस हार्ट डिसीज वाले जो टॉपिक पे हम डिस्कशन कर रहे थे कि what is the number one killer disease in the world, जब आप सर्च करेंगे तो आपको वहां से पता लगेगा कि दिल की बीमारियों से ज्यादा लोग दुनिया में मरते हैं। और उसमें अगर आप और थोड़ा डीप जाएंगे, ढूंढने की कोशिश करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि जो लोग हार्ट डिसीज से मरे हैं उसमें 33%, ऑलमोस्ट वन थर्ड डायबिटिक थे। फिर हम दूसरा स्टैट्स देखते हैं कि कितने लोगों की डेथ किडनी डिसीज के कारण हुई, और जब हम उसको स्टडी करते हैं और देखते हैं कि इनमें कितने लोग डायबिटिक थे, तो वन थर्ड, 33% वहां भी डायबिटिक थे। फिर हम देखते हैं कि कितने लोगों की डेथ लीवर फेलियर के कारण हुई, और उसमें हम जाके देखते हैं कि कितने लोग डायबिटिक थे, तो फिर वन थर्ड डायबिटिक थे। तो जितने भी डेथ्स हो रही हैं उसमें वन थर्ड तो सारे डायबिटिक हैं। तो मेरे ओपिनियन में जो नंबर वन किलर है दुनिया में वो डायबिटीज है, हार्ट डिसीज नहीं। क्योंकि जिसको डायबिटीज होती है उसे हार्ट डिसीज ज्यादा होती है। या देखिए, अभी हम हार्ट डिसीज या किडनी डिसीज की बात कर रहे थे, एक कदम हम पीछे आके अगर हमने देखा तो हमें मिला डायबिटीज। अब हम यहां से एक कदम और पीछे जाते हैं और थोड़ा डीप जाके देखते हैं कि क्या वाकई डायबिटीज ही प्रॉब्लम है या प्रॉब्लम कुछ और है।
तो जब हम एक कदम और पीछे आके देखते हैं तो हमें पता लगता है कि जो मेन रीजन है, जो मेन प्रॉब्लम है, वो है Inflammation. Inflammation के कारण ये सारी बीमारियां होती हैं। तो ये Inflammation क्या है, इसको समझने की कोशिश करते हैं और बड़ी सिंपल लैंग्वेज में समझते हैं, क्योंकि Inflammation थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट है। अगर ज़्यादा मेडिकल टर्मिनोलॉजी में घुसेंगे तो ठीक से समझना मुश्किल होगा, तो इसलिए हम सिंपल लैंग्वेज में Inflammation को समझने की कोशिश करते हैं। ध्यान दीजिएगा इस पे, Inflammation पे ध्यान दीजिएगा, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहले हम एक Inflammation को समझते हैं जो आसानी से आपकी समझ में आएगा। कई बार हमारे स्किन पे, चाहे चेहरे पे या बॉडी पे, कहीं और स्किन पे एक फुंसी जैसा निकल आता है, बॉयल जिसको कहते हैं, फुंसी जैसा निकल आता है। तो उसमें फुंसी कैसा रहता है, थोड़ा सा पेन होता है उसमें, स्वेलिंग रहती है, थोड़ी सी रेडनेस होती है। और जब ऐसी फुंसी हो जाती है और वो ठीक नहीं हो रही होती तो हम डॉक्टर के पास जाते हैं। डॉक्टर हमें कुछ गोली दे देता है, ये पैरासीटामोल टाइप की पेन किलर जैसा कुछ, वो हम चार पाँच दिन खाते हैं तो ये जो फुंसी है ये ठीक हो जाती है, घाव ठीक हो जाता है। तो नॉर्मली डॉक्टर कोई एक एंटीबायोटिक दे देगा, एक कोई पेन किलर दे देगा और उससे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो ये जो प्रॉब्लम थी, ये जो Inflammation थी, इसको हम कहते हैं एक्यूट Inflammation, या हम कहेंगे शॉर्ट टर्म, छोटे समय की Inflammation, दो चार दिन में खत्म हो गई। अब हम देखते हैं दूसरी Inflammation जो होती है Chronic Inflammation, लंबे समय से चलती है, चली हुई Inflammation, मतलब पाँच साल दस साल से बॉडी में Inflammation चले आ रही है अंदर ही अंदर। तो जो लॉन्ग टर्म Inflammation है, इसमें आप ये जो शॉर्ट टर्म Inflammation की जो दवाई है, ये पैरासीटामोल, पेन किलर वगैरह, ये नहीं दे सकते, क्योंकि जो ये शॉर्ट टर्म Inflammation की जो दवाइयां हैं, इनको अगर आप ज़्यादा समय तक खाएंगे तो लीवर डैमेज हो जाएगा। तो इसलिए ये चार पाँच दिन के लिए तो ठीक है, लेकिन लॉन्ग टर्म Inflammation में इन दवाइयों को यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि इनका बड़ा मेजर साइड इफेक्ट होता है, लीवर डैमेज हो सकता है। ये क्रॉनिक और ये लॉन्ग टर्म Inflammation को हम समझने की कोशिश करते हैं, ये क्या है। तो जैसे आपने देखा कि ये जो फुंसी है जो हमारी बॉडी में स्किन पे हो गया था एक्यूट शॉर्ट टर्म Inflammation में, हमारी बॉडी में जब Diabetes होती है तो ऐसी फुंसियां हमारी ब्लड वेसल्स में हो जाती है। जैसे हार्ट में जो ब्लड वेसल जा रही है उसमें सपोज कीजिए Inflammation हुई, ये फुंसी जैसा बन गया अंदर, तो मेडिकल टर्मिनोलॉजी में हम कहते हैं उसको एथेरोस्क्लेरोसिस हो गया अंदर, हम सिंपल लैंग्वेज में कहते हैं फुंसी हो गया उसको। तो ब्लड वेसल के अंदर फुंसी हो गया, तो फुंसी कैसा होता है जी, वो स्वेलिंग होगा, थोड़ा हार्ड हो जाएगा, और जब स्वेलिंग होगा ब्लड वेसल के अंदर तो वो ब्लॉकेज करेगा, तो जो ब्लड फ्लो है उसको, उसका जो रास्ता है वो रिड्यूस हो जाएगा, और ब्लड फ्लो रिड्यूस हो गया तो हार्ट अटैक हो गया।
अब इसी Inflammation को आप देखिए कि मान लीजिए किडनी में हो गया। अब किडनी क्या है, छोटा सा किडनी है, उसमें 10 लाख नेफ्रॉन है। अब 10 लाख नेफ्रॉन, छोटी सी किडनी, मतलब कितने पतले पतले से फाइबर हैं, और वो पतले फाइबर मतलब उसके अंदर जो पतली पतली ब्लड वेसल है उसके अंदर फुंसी हो गई तो क्या होगा, जो किडनी के अंदर नेफ्रॉन है वो डैमेज हो जाएगा। 10 लाख हैं तो 50-100 फुंसियां, 200 फुंसियां होगी उसके अंदर, धीरे धीरे 5-10 साल से हो रही हैं, तो जो Inflammation है उससे वो नेफ्रॉन डैमेज हो गया, किडनी डैमेज हो गई, किडनी डिसीज हो गई। ऐसे ही Inflammation मान लीजिए लीवर में पहुंचा, लीवर में जो पतली ब्लड वेसल है वहां जाके फुंसी हो गया, और जो फुंसी हो गया उससे वहां पे ब्लॉकेज हो गई, लीवर डैमेज होना शुरू हो गया। क्योंकि जब ब्लॉकेज होगी ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा, ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा, उन सेल्स को खाना नहीं मिलेगा, सेल्स डेथ हो जाएंगी। हार्ट में भी क्या होता है, जब ब्लॉकेज हो जाती है तो ब्लड ठीक से नहीं जाता, ब्लड ठीक से नहीं जाता तो वहां पे ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो सेल्स डेथ हो जाती हैं, और हार्ट की सेल्स डेथ हो जाएंगी तो आदमी की डेथ हो जाएगी। तो ब्लड वेसल की जो ब्लॉकेज है Inflammation के कारण वो बॉडी में कहीं भी होगी तो उससे आगे का जो एरिया है वो डैमेज हो जाएगा, डेथ हो जाएगी, और उससे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आती है। तो Diabetes में ये कॉम्प्लिकेशन इतनी ज्यादा क्यों होती है? क्योंकि Diabetes में ब्लड शुगर लेवल बढ़ा रहता है, और Diabetes में जब ब्लड शुगर लेवल बढ़ा होता है तो जो शुगर है वो स्टिकी होता है, चिपकता है वो, और स्टिकी होने के कारण वो Inflammation क्रिएट करता है। और जब लॉन्ग टर्म Inflammation होती है तो Inflammation क्या हो गया, क्या समझ में आया हमने, वो फुंसी जैसा Inflammation हो गया हमारी ब्लड वेसल के अंदर, तो वो डैमेज हो गया, उसके आगे का एरिया ब्लड सर्कुलेशन बंद हो गया और वहां पे वो डैमेज हो गया। तो जो शॉर्ट टर्म Inflammation थी उसके लिए जो गोली खा रहे थे वो पैरासीटामोल, पेन किलर वगैरह, वो लॉन्ग टर्म Inflammation में नहीं खा सकते क्योंकि वो लीवर डैमेज करता है। तो जो हमारी लॉन्ग टर्म Inflammation है इसको ठीक कैसे करें? तो लॉन्ग टर्म Inflammation को ठीक करने के दो तरीके हैं। तो नंबर वन तरीका, जो Inflammation जनरेट क्यों हो रहा है, Inflammation जनरेट क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारे ब्लड में शुगर ज्यादा है। तो पहला काम क्या करना है हमें, अपनी डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम करना है। जब डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम होगा ब्लड में शुगर लेवल कम होगा, ब्लड में शुगर लेवल कम होगा ऑटोमेटिकली Inflammation कम होगी, और जब ब्लड में Inflammation कम होगी तो जो और बीमारियां जो होने वाली हैं, लीवर डैमेज, किडनी डैमेज, वो धीरे धीरे कम होने लगी।
और दूसरा, जो ऑलरेडी Inflammation हो चुका है, जो ऑलरेडी ये फुंसी जैसा बॉडी में हो, हो चुका है, उसको कम कैसे करें? तो उसके लिए आपको एक टैबलेट की ज़रूरत पड़ेगी, वो है ये एंटी फ्लेम टैबलेट। ये एंटी फ्लेम टैबलेट आपको डेली रात को सोने से पहले लेनी है। जब आपको, जब आप रात को सो रहे होगे तो उस टाइम पे ये टैबलेट आपके बॉडी में अंदर जाएगी, अपना कमाल दिखाएगी और धीरे-धीरे जो Inflammation है उसको रिड्यूस करने में आपकी मदद करेगी। इसमें बहुत सारे नेचुरल कंपोनेंट हैं और जो ये नेचुरल कंपोनेंट हैं ये Inflammation को कम करने में आपकी मदद करते हैं और नेचुरल कंपोनेंट है इसलिए इनके कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होते हैं। तो जो Inflammation है उसको कम करने के लिए हमारे पास में ये दो उपाय हैं। तो पहला, डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम करें। डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम करने के लिए अगर आप कोई डाइट प्लान बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आप Diabexy का ये वाला वीडियो देखिए, इसमें डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है कि आप किस तरीके का डाइट प्लान आप बनाएं। और जो Inflammation है उसको कम करने के लिए आप ये Inflammation कम करने वाली जो टैबलेट है एंटी फ्लेम, इसकी एक गोली रात को सोते समय ले लें, ये इस Inflammation को कम करेगा। तो जब हमारी Inflammation कम हो गई, हमारा डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम हो गया, तो धीरे-धीरे हमारी बॉडी में जो diabetes रिवर्सल की प्रोसेस है वो ठीक से चलेगी, स्पीड से चलेगी और diabetes के कारण जो होने वाले जो complications हैं उनको भी रिवर्स करने में हमें मदद मिलेगी। तो diabetes को रिवर्स करने के लिए हमें ये दो इंपॉर्टेंट काम करने बहुत ज़रूरी है, इसमें हमारी प्रोटेक्शन है। अगर आप ये इस Inflammation के बारे में और ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो अभी आप गूगल पे जाके टाइप कीजिए कि inflammation and diabetes, inflammation and kidney disease, inflammation and heart disease. तो Inflammation जो है हर एक बीमारी में रोल प्ले करता है। और बॉडी में Inflammation कैसे होती है? जब हमारी बॉडी में टॉक्सिन्स जनरेट होते हैं। और बॉडी में टॉक्सिन्स कहाँ से आ रहे हैं? हमारे खाने से आ रहे हैं। तो एक तो टॉक्सिन क्या है हमारी बॉडी के लिए? ग्लूकोज। जरूरत से ज्यादा ग्लूकोज हमारी बॉडी में ग्लूकोटॉक्सिसिटी करता है। इस वर्ड को नोट कीजिएगा, ग्लूकोटॉक्सिसिटी। गूगल पे सर्च करके भी देखिएगा, कुछ समझ में आएगा इसके ऊपर, इस पे भी आपको आर्टिकल्स दिखाई देंगे। तो ग्लूकोटॉक्सिसिटी जब होती है हमारी बॉडी में तो Inflammation ज्यादा क्रिएट होता है। दूसरा, जितना हम जंक फूड खाते हैं वो जंक फूड भी बॉडी में Inflammation करता है। तो Inflammation को कम करने के लिए हमें डाइट पे एम्फेसिस करना बहुत जरूरी है। तो डाइट का एम्फेसाइज क्या होगा कि हम नेचुरल फूड खाएं। नेचुरल फूड जिनका ग्लाइसेमिक लोड ऑलरेडी कम होता है, और वो कौन से फूड होते हैं? वो होता है वेजिटेबल्स। तो अब हम ये पूरा सीक्वेंस समझने की कोशिश करते हैं कि जब हमारी डाइट का ग्लाइसेमिक लोड ज़्यादा होता है, ब्लड में ज़्यादा शुगर आता है, उससे ज़्यादा Inflammation होती है और उस Inflammation के कारण heart disease होता है, उसके कारण हमारा लिवर डिसीज़ होता है, उसके कारण हमारा किडनी डिसीज़ होता है और भी बॉडी में बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं।
तो अगर हमें अपनी बॉडी को हेल्दी रखना है तो पहला स्टेप है कि हम डाइट का ग्लाइसेमिक लोड कम करें और दूसरा स्टेप है कि हम अपनी बॉडी में Inflammation कम करें। Inflammation कम करने के लिए एंटी फ्लेम टैबलेट रोज रात को एक टैबलेट लेने से आपको बेनिफिट मिलेगा। तो Inflammation के बारे में और ज़्यादा नॉलेज लेने के लिए इस वर्ड को, Inflammation को गूगल पे टाइप करके सर्च करें तो आपको बहुत सारे आर्टिकल इससे रिलेटेड मिलेंगे। अपनी बॉडी को डिसीज फ्री रखने के लिए Diabexy से जुड़िए, कुछ ना कुछ फायदा ज़रूर होगा आपको। Thank you.